नमस्कार फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? तो चलिए आज कुछ बनाते हैं अलग सा। बच्चे दोनों घर पे थे तो उनकी फरमाइश थी, मम्मी कुछ अच्छा सा और अलग सा बना दो। तो मैंने कहा, क्या बनाऊँ? बोले, मम्मी आज burger बना दो। मेरे बच्चे ये वाला burger ना बहुत शौक से खाते हैं। मैं इन्हें कोशिश करती हूँ कि बाहर से ना ही कुछ मंगवाएँ, घर पर ही बन जाए तो अच्छा रहता है, वरना बच्चों को बाहर के खाने की आदत पड़ जाती है। तो मैंने चार पांच आलूओं को धो के काट के कुकर में तीन चार सीटी मैंने लगवा ली इन्हें, और जब भाप निकल गई तो मैंने इनको निकाल के इनको छील लिया पहले। अगर गरम गरम आलू छील लेते हैं तो इनका छिलका आसानी से उतर जाता है। पता है जब मैं शादी से पहले अपने घर पे थी ना, वहाँ पे जिसका भी बाज़ार में जाते हैं तो जैसे रेहड़ी लगाते हैं तो उन पे ये burger मिलता था और बड़ा खाने में भी टेस्टी होता था। उस टाइम लोग बहुत खाते थे इसे। आजकल तो ये खुल गए हैं छोटे छोटे से खाने पीने के दुकानें, इन पे मिलता है burger. तो उस टाइम ये रेहड़ी पे मिलता था, बड़ा टेस्टी लगता था, सिंपल सा होता था और ये शायद आठ दस रुपये में मिल जाता था। तो आज मैं वैसा ही बनाऊंगी, मेरे बच्चे इसे बड़ा शौक़ से खाते हैं। तो मैंने ना इससे सबसे पहले सारे आलूओं को मैश कर लिया है। तो ये जब मैश हो, ये देखिए मैंने मैश कर लिया। इसके साथ ही मैं इसमें थोड़ा सा ना पत्ता गोभी काट लूँगी, थोड़ी सी, बिल्कुल बारीक बारीक, थोड़ी सी, ज़्यादा नहीं, थोड़ी सी काट लूँगी, ऐसे पतली पतली सी। ये देखिए मैंने पत्ता गोभी का समझ लीजिए काट लीजिए है फटाफट से। ये मेरी पत्ता गोभी कट गई है। आप भी मुझे बताइएगा किस किस ने इस तरह का burger खाया है, जिसने खाया हो मुझे ज़रूर बताइएगा। और मैं प्याज को ना जैसे चिप्स काटते ना, इससे थोड़ा सा हल्का सा, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, पूरा नहीं करूँगी, आधा ही करूँगी, इसे ऐसे थोड़ा सा निकाल लूँगी। ये देखिए आप इसमें चाहे हरी मिर्च भी डाल सकते हैं, अगर आपको अदरक का पेस्ट पसंद थोड़ा सा अदरक भी डाल सकते हैं। तो मैंने अपना ये नॉन स्टिक पैन ले लिया, इसमें डाल दिया मैंने गरम करके नॉन स्टिक पैन को, इसमें मैंने तेल डाल दिया थोड़ा सा, और साथ ही मैं डाल दूँगी थोड़ा सा बटर। बटर से ना बड़ा अच्छा टेस्ट आता है। अब जब ये मेरा तेल और ये बटर अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा तो मैं सबसे पहले इसमें डाल दूँगी जीरा। शायद मैं भूल गई दिखाना, मैंने जीरा डाल दिया था और थोड़ी सी हींग भी डाल दी थी। और जब ये चटक गया हींग और जीरा तो मैंने इसमें डाल दिया टमाटर का जो प्यूरी थी, मैंने टमाटर की प्यूरी बना ली थी थोड़ी सी, तीन चार टमाटरों की प्यूरी से ना इसमें बड़ा अच्छा टेस्ट आएगा, बहुत ही अच्छा। ऐसे टमाटर काट के नहीं डालूँगी मैं, प्यूरी बना ली मैंने इसलिए। तो मैं इसे थोड़ा सा पका लूँ क्योंकि टमाटर में पानी होता है, तो पानी जब सूख जाएगा ना तब तक हमें इसे पकाना है। साथ ही मैं इसके पत्ता गोभी डाल दूँगी क्योंकि पत्ता गोभी भी ना थोड़ी सी नरम हो जाएगी। जब हमारी पत्ता गोभी भी नरम हो गई और ये पानी सूख जाएगा टमाटर का, मैं इसमें कलर डालने के लिए इसमें थोड़ी सी देगी मिर्च डालूँगी। देगी मिर्च से कलर बड़ा अच्छा आएगा burger का। आपने देखा होगा वो जो बेचते थे burger, उनका रेड रेड सी होती थी उनकी बीच की फीलिंग जो burger में होती थी, तो वैसी इस रेड रेड सा कर लेना थोड़ा सा कलर सा। इसमें मैं डाल दूँगी थोड़ा सा धनिया अपने टेस्ट के हिसाब से जैसा आपको पसंद है नमक, आप इसमें हरी मिर्च डालना चाहें वो भी डाल सकते हैं, पर मैं बच्चे, बच्चों के लिए बना रही हूँ तो मिर्च नहीं डालूँगी मैं। मेरे बच्चे मिर्च खा तो लेते हैं पर कम खाते हैं, पर इसमें इसको मिर्च अच्छी नहीं लगेगी उन्हें, इसलिए मैंने मिर्च नहीं डाला है। तो मैंने अभी इसे पका लिया है। जब जैसे ये पक जाएगा तो मैं इसमें अपने ये आलू डाल दूँगी। अब आलूओं को भी अच्छी तरह से मिला लेना है इसमें, क्योंकि इसमें जो मसाला है वो आलूओं पर भी चढ़ना चाहिए। इसे अच्छी तरह से मिला लूँगी, इसमें नमक मिर्च जो भी सारा चढ़ जाए। तो ये देखिए मैं धीरे धीरे से मिला रही हूँ, क्योंकि तवा है ना ये, तो गिरने का डर रहता है, इसलिए आराम आराम से कर रही हूँ। तो ये देखिए मैंने इसमें मिला लिया है। हमें ना इसमें जो हमने प्याज पहले से करके रखे थे उसमें उसमें काट के बारीक बारीक जो, अब मैं उसे भी इसे मिला लूँगी। मैं इस टाइम पे मिलाऊँगी क्योंकि इसमें थोड़ा सा क्रंची सा टेस्ट आएगा, प्याज को ज़्यादा नहीं पकाऊँगी, इसलिए मैंने इसे इस टाइम पे मिलाया है। तो ये देखिए अब मैं थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल दूँगी इसमें, थोड़ा सा ही मैं ओरिगेनो डाल दूँगी, इससे टेस्ट बड़ा ही अच्छा आएगा। तो इन्हें भी मैं अच्छी तरह से इसके अंदर मिक्स कर लूँगी, खुशबू बड़ी अच्छी आएगी। तो ये देखिए अब मैं क्या करूँगी, एक कटोरी लेके उसमें थोड़ा सा मैं मेयोनीज़ डाल दूँगी, थोड़ा सा ही सॉस, क्योंकि बच्चों को ये चीज़ें पसंद होती है, मेयोनीज़ सॉस है ना। तो मैं इनको एक कटोरी में लेके पहले अच्छे से मिला लूँगी। आप चाहे तो इसमें तंदूरी सॉस भी डाल सकते हैं, पर मैं ऐसे ही बनाऊँगी। तो मैंने इसमें अच्छी तरह से इसे पहले मिला लेती हूँ मैं, ये देखिए, ताकि ये दोनों एक जैसे अच्छे से मिल के एक रंग हो जाए इनका। ये देखिए मिल गई, देखिए कितना प्यारा कलर हो गया है ना। अब मुझे क्या करना है, मैं अपने burger लेके उनको पहले बीच में से कट कर लूँगी। जो burger चाहिए पहले बीच में से कट कर लूँगी मैं। ये देखिए ये ना आ, कटे हुए भी आते हैं पर मुझे मिले नहीं, तो मैंने इसलिए यही वाले ले लिए। तो मैं इन्हें अब काट लेती हूँ, आराम आराम से काटूँगी। ये देखिए मेरे burger कट चुके हैं। मैं इस तरह से दोनों ही burger को पहले काट लेती हूँ ताकि फिर जल्दी जल्दी से बन जाएंगे फटाफट से। तो मैंने इन्हें काट लिए। अब मैं क्या करूँगी, अपने मसाले को साइड में कर दूँगी तवे पे से, और इस पर थोड़ा सा ना ये लगा दूँगी बटर। बटर लगा के इनको मैं सेक लूँगी, दोनों तरफ से सेकूँगी ना अच्छी तरह से, ताकि थोड़े और सॉफ्ट हो जाएंगे। बटर से ना सेकने से थोड़ा अच्छा हो जाता है। बटर नहीं हो, नहीं होता तो मैं देसी घी में ही सेक लेती, पर बटर है तो सेक लेती हूँ। तो मैंने अब सेक लिया है। अच्छा दबा दबा के इसे सॉफ्ट कर लेंगे, दोनों तरफ से सेकना है हल्का हल्का। और जब ये सिक जाएंगे इसके ऊपर हम लगाएंगे जो हमने ये कटोरी में पेस्ट बनाया है ना, हम वो बना लेंगे, वो लगा लेंगे इस पर। ये देखिए मेरे सिक भी गए हैं अच्छी तरह से, है ना। ये देखिए अब मैं इन पे ये लगा लूँगी, बच्चों को खाने में बड़ा अच्छा लगेगा, टेस्ट बड़ा अच्छा आएगा इससे। ये देखिए दोनों पे ही लगा लेती हूँ मैं।
आपकी मर्ज़ी एक पे ही लगा लीजिए, जैसा आपका मन करे। एक पे आप हरी चटनी भी लगा सकते हैं, आपका मन करे तो, है ना। अगर आपके पास हो तो बच्चे, क्योंकि हरी चटनी में थोड़ा सा मिर्च पड़ता है ना, तो इसलिए नहीं डालती मैं। अब देखिए मैंने अब इस पर अपना ये आलू की पिट्ठी जो है ये बनाया है मैंने, ये डाल दूँगी और दूसरे को इसके ऊपर रख के एक बार प्रेस कर लूँगी। मेरे पास थोड़ा पनीर था तो मैंने पनीर ही डाल दिया, चीज़ तो नहीं, पनीर डाल दिया है, थोड़ा और हेल्दी सा हो जाएगा ये। ये देखिए मैं इसको ऐसे दबा दबा के एक बार ऐसे, ये हमारा बिल्कुल सॉफ्ट बन के तैयार है। अब इसी तरह से मुझे अपना दूसरे वाला भी बनाना है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। तो चलिए मैं अपना दूसरा burger भी बना लेती हूँ फटाफट से। बच्चों को ये burger बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है, आप बना के देखिए और आप मुझे बताइए किस किस ने इस तरह का burger खाया है। तो ये देखिए मेरा दूसरा burger भी रेडी हो चुका है। अपने बच्चों को खिलाइए, जब मन करे फटाफट से बनाइए। धन्यवाद।